आज मैं आपको एक बहुत ही प्राचीन गूर रहस से बताने वाला हूँ जो कि किसी को भी आपके वशिभूत कर सकता है यह प्रयोग ऐसा है जो कि लाखों मील दूर बैठे इनसान को भी आपके वशिभूत कर दे और इसे श्वेत आर्क पर बनाना होता है श्वेत आर्क जो जैसे आक्टा जिसे कहते हैं उसके दो प्रकार होते हैं एक तो जिसमें नीले नीले फूल आते हैं और दूसरा जो होता है वो सफेद फूल वाला होता है तो उससे आप बना सकते हैं आपको क्या करना है कि आपको हकीक की माला लेनी है और उसके बाद इस प्रोसेस को शुरू करना है तो सबसे पहले हकीक की माला और सफेद आग का कहीं से भी प्रवंद कर लीजिए इसमें आपको समय रहेगा रात के कोई भी समय जो रात का समय हो उस समय आप इसको कर सकते हो दिन रहेगा शनिवार आसन लाल रंग का दिशा रहेगी पश्चिन दिशा जब संख्या रहेगी 5000 और ये 5 दिन के लिए आपको करना है इस प्रयोग को करने से किसी को भी अपनी और आकरशित किया जा सकता है यह प्रयोग किसी भी शनिवार से प्रारह भी किया जा सकता है इस प्रयोग में केवल मंत्र से ही इच्छित व्यक्ति को अपने वश्मी किया जा सकता है सवा लाख बार इस मंत्र का जाप करने के बाद मंत्र सिद्ध हो जाता है और उसके बाद आपको इस मंत्र का कभी भी प्रयोग कर लेना है जब किसी के लिए प्रयोग करना हो तब शनिवार की रात्री को एक पट्टे पर श्वेतार गणपती स्थापित करें उनके समक्ष तेल का दीपक लगाएं उप्रोक्त मंत्र जो है उसका जाप करना शुरू करते हैं ये जो मंत्र में आपको दे रहा हूं इस मंत्र का जाप करना आपको प्राराम्ब कर देना है और इसके बाद जो है वो जो गणपती है वो सिद्ध हो जाएगा पांच हजार की संख्या में आपको प्रति दिन इस मंत्र का जाप करना है और इस प्रयोग को करने से पहले आपको कुछ सावधानिया रखनी होगी जो कि मैं बहुत बार आपको बताता रहता हूँ कि किसी भी तरह का मादक परदार्थ जो है वो प्रयोग में ना लाएं क्योंकि जब आप ये प्रयोग करने जाएंगे तो कुछ ऐसी शक्तियां आपके भीतर आती हैं जो कि इन चीजों से बहुत ही कूपित हो जाती है और आपका अनिष्ट भी कर सकती है तो सबसे पहले मास, मधिरा, किसी भी तरह का अगर आप भूमरपान करते हैं कोई बीडी, गुटका, सिक्रेट पीते हैं तो उसको छोड़ दीजे और सात्विक बन कर इसका प्रयोग कीजेगा स्वेतार्क गणपती आपको प्राप्त करना है, ये शुद्ध होना चाहिए क्योंकि मार्केट में जो है आपको 99% नकली मिलेंगे तो आपको क्या करना है, एक श्वेतार्क ढूंड लेना है, कहीं से भी कहीं पर भी लगा हो, किसी जंगल में लगा हो, किसी वाटिका में लगा हो तो शनीवार के दिन उसकी जड़ जो है निकाल लेनी है, जड़ में आपको आकरती दिखेगी गणेश जी की जिस जड़ में आपको गणेश जी की आकरती दिखे, उसको ले आईए, अच्छे से साफ कीजिए, धूब दिबग दिखाईए, और उनको जो है, सिंदूर आता है एक बजरंग वलियाला, उसमें लपेट के रख दीजेगा उसके बाद इनके प्रतिष्ठा जो जैसे मैंने आपको बताई, इस मंदर से कर देनी है, यह मंदर प्रति दिन आपको 5000 बार जाब करना है, जाब करने के बाद यह जो गणपती हैं, यह सिद्ध हो जाएंगे, मतलब कि जागरत हो जाएंगे, और यह नाना परकार की आपकी कामनाओं की पूर्ती करेंगे जैसे कि अगर कोई आपकी अभिलाशा हो जो की पूरी ना हो रही हो जो की बहुत दिनों से आपके मन मस्तिक्ष में हो लेकिन पूरा ना हो रहा हो तो भी ये उसको पूरा कर देगा ये इतना चमतकारी है कि ऐसा कोई विश्व आपका नहीं हो जो पूरा ना हो सके किसी को वशिबूत करना हो किसी को अपने अनुकूल करना हो उसमें भी काफी फायदे मंद है गणेश जी को लंबोदर भी कहा जाता है और लंबोदर जो हैं वो किसी भी तरह की विग्न को हर सकते हैं तो अगर आपकी जीवन में कोई हरडल हो कोई परेशानी हो तो ये जो उपाय है ये उसको भी दूर करतेगा तो विग्न हर्ता का जब आप इसमें प्रवेश कराएंगे तो आपकी चाहे किसी भी प्रकार के समस्य हो वो दूर हो जाएगी और आपके जीवन में किसी भी तरह की कठिनाई नहीं आएगी अपनी मनोकामनाओ की पूर्ती के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं तो मंत्र लिख लिएजगा मंत्र है ओम नमो वीर वैतालाए सहत्र भुजाए होंकाराए आदी पुरशाए अमुक आकरशन कुरु कुरु स्वाह अमुक की जगे पर आपको अपने साध्य व्यक्ति का नाम लेना है यदि आपके पती जो है वो उग्रस वभाव के हों उनको अपने अनुगूल करना हो तो उनका नाम अमुक की जगे पे लिजए यदि अपनी गल्फरेंड को अपने वश्मे करना हो तो अपनी गल्फरेंड का नाम हापी लेजए किसी को भी वश्यबूत कर सकते हैं बस अमुक की जगे उनका नाम लेजिए और इस मंतर का जाब कीजे प्रते दिन पांच दिन तक आपको पांच जार के संख्या में इसका जाब करना है इसके बाद ये ये अंतर ये जो लंबोदर हैं ये सिद्ध हो जाएंगे और आपके जन्म जन्मांतर तक जब तक ये मूरत आपके पास रहेगी तब तक आपकी पुष्ट जितनी पुष्टे हैं उनमें कोई किसी का बाल भी बाका नहीं कर पाएगा आपकी काम बनते चले जाएंगे अगर पैसो की दिक्कत आ रही है तो उसमें भी ये बहुत सटीक काम करता है यदि किसी व्यक्ति को आकरशित करना हो तो उसके लिए बहुत ही प्रभावी तंतर है इसका प्रयोग करने से आपके जन्म जन्मांतर तक के दुख दूर हो जाएंगे इसको बनाते वक्त आपको जो दिशा है उसका ध्यान रखना होगा जैसे कि मैं कहाता हूँ कि पूर्व दिशा में आपको मुख करके बैठना होता है लेकिन ये जो विधी है इसमें आपको उल्टा बैठना है पश्चिम की तरफ पश्चिम की तरफ आपका मुख होना चाहिए और फिर जो है ये साधना करनी है जो श्वेतार्क का जो गनपती होता है उनको आसन पर बिठाएं किसी लकडी के आसन पर बिठाएं और उसके बाद धूब दिप्रक दिखाएं नवेच चड़ाएं फूल माला तामबुल जो भी है जिस भी तरह से आप उनकी सतकार कर सकें उनकी पूजा कर सकें वैसे कीजे और उसके बाद आपको ये मंतर पांक जार बार जाप कर लेना है पांक जार बार पांच दिन आव कर वगर आपके बिखड़ हुए काम बनने शुरू हो जाते हैं और नानव परकार की सिद्धियां भी आपको ये दे सकता है लेकिन याद रहे कि किसी भी हालत में ये आपसे गुम नहीं होना चाहिए कहीं पर कहीं पर भी आप इसे रख कर ना भूल जाएं क्योंकि ये जो है ये एक बार सिद्ध होने के बाद आपकी सारी मुरादे पूरी कर सकता है इसको अपनी जान से भी जाद संभाल के रखेगा क्योंकि जिस घर में श्वेतार्क के गणपती होते हैं वहाँ पर कोई भी विग्न नहीं आती नाना परकार की बिमारियों को ये दूर रखता है और जहाँ पर काम बनते बनते बिगड़ जाते थे इसके आने से वहाँ पर काम बन जाते है बंद दुकाने खुल जाती है और जो धारक है वो अगरसर ही रहता है हर काम में जहाँ पर भी हाट डालेगा वहाँ पर उसको सफलता ही मिलेगी तो सबसे पहले तो आपको श्वेतार्क का गणपती प्रात करना है मैं पहले ही क्या चुका हूँ कि किसी भी दुकान से इसको ना ले आप कालीविद्या.com से ले या फिर खुद बनाएं तो ही ये काम करेगा यदि किसी दुकान से लिया तो आजकल 99% ये आपको नकली मिलते है इसे प्राप्त करने के लिए आप मुझे वाट्सअप कर सकते हैं 999-284-1625 पर तो ये आपको सिद्ध प्रानपतिष्ठा के साथ मिल जाएगा प्रानपतिष्ठा और सिद्धी के बाद आपको ये यंत्र आपके पते पर भीज़ दिया जाएगा कालीविद्या.com पर जाकर भी आप इसको प्राप्त कर सकते हैं और यदि कोई तुरूटी हो कहीं पर कुछ समझ में नाया हो मंत्र आपको बोलना ना आ रहा हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं और यदि कोई और जानकारी चाहिए तो मुझे वाट्सअप कीज़ेगा इसी नंबर पर कालीविद्या.com पर आपको नाना प्रकार के यंत्र मंत्र तंत्र मिल जाएंगे वहां से आप इसको बाय कर सकते हैं या फिर मुझे वाट्सअप कीज़ेगा तो अभी 20-25 ही बनाऊंगा मैं 27 को जो है वो पूर्णिमा है उस दिन मुझे बनाने हैं और जो थोड़े बहुत पड़े हैं मेरे पास 20-25 अभी पड़े होंगे तो वो जो पहले आएगा उसको पहले मिल जाएगा पिछली बार ऐसा हुआ था कि जब ये बने थे तो ओर्डर जादा आ गए और मेरे पास 20 ही बने हुए थे तो इस बार सबको मिलेंगे तो 27 तारिक से पहले पहले मुझे ओर्डर कर दीजे ताकि ये आपको सिद्ध किये हुए मिल सकें और इनमें इतनी शक्ति होगे कि आपके जितने भी बिगड़े हुए काम है सबको बना देगा तो जिसको भी चाहिए कॉल कीजेगा धन्यवाद जिसको भी पार्डर के जिसको भी चाहिए कि आपको अ किए अ कि आतना देगा धन्यवाद लेड़े हुए कि आतने शक्ति है ओर उन्यवाद